तो हेग गाइस वेलकम बैक टो अन्य वीडियो तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जो एक ऐसा एंडोइड अमुलेटर बताने वाला हूँ जो कि आपके लोएंड पीसे में इजली चल जाएगा मैं 2-3 दिन से इस अमुलेटर में गेम को प्ले कर रहा हूँ इसमें मुझे जो अभी तक कोई भी एरर वगेरा देखने को नहीं मिला है इसमें जो इजली सुमूतली गेम प्ले चल जा रहा है और आपको पता भी होगा कि मैं जो पहले आप अमुलेटर को अपने पीसे में ट्राय करता हूँ ना उसके बाद मैं आपको जो अमुलेटर को उपर वीडियो देता हूँ messaging रखते हो, तो चलिए धन आपको बताता हूँ कि आपको जो इस सम्मूलेटर को कैसे सैटप करना है तो सबसे पहले आप क्या करने की डिस्किप्सान में आपको इस अमुलेटर का लिंक मिल जाएगा आप जो वहां से जाकर किसे download कर लेना और download करने के बाद अब आप क्या करना है कि यह जो एक zip file होगी तो आप जो simply इसे unzip कर लेना तो आप जो यहाँ से से extract here कर लेना तो यहाँ पर जो इसका एक folder आ जाएगा तो जैसी कि आप देखोगे यहाँ पर यह एननी 4X नाम से एक folder आ जाएगा तो आप इस folder को open कर लेना ना open करने के बाद अब आप simply क्या करना कि यहाँ पर आपको यह blue stack installer नमका exe file मिल जाएगा आप simply यहां से इसे open कर लेना तो जैसी आप इसे open करोगे तो यहां पा कुछ इस प्रिकार से इसका interface open हो के आ जाएगा तो अब आप simply क्या करना है कि यहां पर आपको एक custom installation का option मिलेगा आप इस पर click करना और यहां पर आपको यह file location मिल जाएगा कि यह किस derive में install होगा आप यहां पर देख सकते हो अगर आप इसे और किसी file location में install करना चाते हो तो आप यहां से file location चेंज कर सकते हो तो मैं जो इसे c derive में एक new folder में install कर लेता हूँ आप जो इसे install कर लेना फाइल लोकेशन सेलेट कर लेने के बाद अब आप सिंपली यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक कर देना तो यहाँ पर जो ही आपका अमुलेटर इंस्टॉल हो जाएगा एंड उसके बाद आप क्या करने कि यहाँ पर आपको desktop पर इसके एक shortcut आ जाएगा तो अब आप सिंपली क्या करने कि यहाँ से जो emulator को launch कर लेना तो यहाँ पर जो emulator launch हो जाएगा अब आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर जो emulator open हो चुका है अब आप simply क्या करना है कि आप जो यहाँ पर सबसे पहले इसकी setting कर लेना तो आप यहाँ पर setting वाले option पर click करना तो यहाँ पर यह setting open हो जाएगा अब आप क्या करना है कि यहाँ पर आपको पहले यह resolution का option मिल जाएगा तो आप आप अपने PC के साब से कोई भी एक resolution रख सकते हो या फिर अगर आपके पास low-end PC है तो आप आप सिंपली सबसे कम resolution रख लेना और DPI में आपको यहाँ पर 240 का option नहीं मिलेगा तो आप सिंपली क्या करना है कि आप आप 160 DPI को select कर लेना तो आप आप से पर क्लिक करना और यहां से इसे restart कर लेना ताकि यहां पर जो यह setting apply हो जाए नाओ जैसी यहां पर यह emulator restart हो जाएगा तो आप सिंपली क्या करना है कि यहां पर आप जो दुबारे से जो यहां पर setting में चले जाना अब आप यहां पर engine वाले option में आ जाना यहां पर आप graphics engine में इसे performance पर रहने देना अब ग्राफिक rendering mode में आप simply क्या करना है कि अगर आपके PC में graphic card है तो आप यहां पर open jail को select कर लेना अब ग्राफिक करनी है तो आप यहां पर deck text को select कर सकती हो अब आप simply आपर नीचे आ जाना यहां पर आपको CPU core को option मिल जागा तो अगर आपके PC में 2 core है तो आप यहां पर 1 core select कर लेना अब RAM में आपको यहां पर IS 3GB RAM को option मिल जाता है तो अब आप simply आपर 2GB RAM को select कर लेना देन उसके बाद enable high frame rate पर क्लिक करके यहां से जो आप इसे 240 fps तक को enable कर लेना और उसके बाद अब आप यहां पर से पर क्लिक करना और यहां से हम later को restart कर लेना ताकि यहां पर यह जो setting की थी वो भी apply हो जाए अब आपके यहां पर setting complete हो चुका है अब हम क्या करेंगे कि हम जो इसमें free fire game को install करके play करेंगे तो इसके लिए आप क्या करने कि आपको जो description में free fire game की ob46 global version apk file मिल जाएगा आप जो simply वहां से जाकर के download कर लेना आप download कर लेने के बाद अब आप simply यहां पर यह apk को option मिल जाएगा आप इस पर click करना और जहां पर भी हमने यह free fire game को download की थी हम जो simply यहां से install कर लेंगी तो अभी आप यहां पर देखोगे यहां पर जो यह free fire game install होने लग जाएगा तो अभी आप देख सकते हो के यहां पर जो यह free fire game install हो चुका है आप आप आपको simply क्या करना है के आप जो simply आपर game को open करके game को play कर सकते हो तो चले फिर अब हम जो यह आपर game को open कर लेते हैं तो अभी आप जो यहां पर free fire game को open कर लेना आप उसके बाद आपको इसमें क्या करना है के आपको जो सबसे पहले आप इसकी key mapping करनी है तो इसके लिए आप जो पहले आपर setting में चले जाना और उसके बाद आप यहां पर control में जाना यहां पर आपको दो option मिल जाएंगे smart और standard तो आप जो simply से standard पर select कर लेना तो यहां पर जो automatically key mapping set हो जाएगा अब आपको क्या करने के आपको जो यहां पर जैसे मर्जी अपने हिसाब से key mapping रखना है आप जो यहां पर रख लिजएगा तो चले फिर मैं जो यहां पर key mapping कर लेता हूँ आप जो यहां पर अपने हिसाब से कर लेना अगर आपकी PC में यहां पर standard पर game lag करता है तो आप जो इसे smooth पर play करना तो game जो lag नहीं करेगा अब आप जो इसमें easily game को play कर सकते हो इसमें आपको कोई भी error वगयरा नहीं आएगा तो चले फिर अब अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक like and channel को subscribe जरूर कर देना